दोस्तों सुबह की भाग दोड में अगर हेल्दी और टेस्टी नास्ता बनाना है तो एक वार इस रेसिपी को जरूर ट्राई करें यह रेसिपी बिल्कुल जटपट से बनती है तो चलिए फिर इस रेसिपी को बनाना सुरू करते हैं इसे बनाने के लिए मैंने एक कप सुजी एक कप पोट्स और हाफ कप चावल का आटा लिया है इसमें एक कप दही और एक कप पानी डाला है इसमें टेस्ट के एकोडिंग आप ननमक डालों और डालने के बाद इन सारी चीजेग अच्छे से मिला लेना है जिसे कि इसके अंदर कोई भी गुठलिया या लंस ना रहें देखिए हमारा जो बैटर है वो बिल्कुल अच्छे से मिल चुका है और इसे 10 मिनट के लिए रेश्ट पर छोड़ देना है 10 मिनट के बाद जो है इसके अंदर कुछ वेजिटेबल्स जैसे मैंने यहाँ पर प्याज, चमाटर और कॉर्ण को लिया है कॉर्ण बहुत ही हिल्दी होता है और इस कॉर्ण को मैंने गरम पानी में एक मिनट के लिए बॉयल कर लिया था और इसके बाद इसके फानी को चान करके निकाल लिया था अब इसमें कुछ कटे हुए घनिया पत्ता डालेंगे अब अपने नास्ते को थोड़ा और इंट्रेस्टिंग और टेस्टी बनाने के लिए हम यहाँ पर एक स्पेसल कड़का तयार करेंगे जिसके लिए मैंने आपर वारेटन मस्टर्ड ऐल लिया है और इसमें एक चमच उअबत की दाल एक चमच छने की दाल और एक चमच मैंने सर्सो के दाने डाले हैं साथी साथ आप अपने टेस्ट के एकॉर्डिंग इसमें हरी मिर्च डालने और इस तड़के को हलका ब्राउन मतब चटकने तक जो है इसके अंदर थोड़ा सोंधा पन आ जाए तब तक इसको क्रेकर करना है इसके बाद इस तड़के को हम अपने बैटर के अंदर डाल देंग आपको हमारी वीडियो अगर अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें सब्सक्राइब करें और चैनल पे बैल आइकन दबाना न भूले जिसे आपको जो हेल्दी और टेस्टी नास्तो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँच सकें तो ये देखिए मैंने इन स तारे मिक्शर को जो भी सामान थे उन सारी चीजों को मैंने अच्छे से मिला लिया अब यहां पर वन फोर्थ टीस्पूल के करीब बेकिंग सोडा डा लेंगे यहां पर बेकिंग पाउडर या बेकिंग इनो का इस्तमाल नहीं करना है जिसे कि हमारा नास्ता बिल्कुल सॉ लगा करके आप इसे बनाएंगे यहां पर मैंने इस धख करके दो से तीन मिनट जब तक हमारा नास्ता थोड़ा ऊपर से सेट हो जाए धख करके फकाएंगे इसके बाद इसमें हलका सा तेल जो है उपर से गरीस करेंगे और नास्ते को किनारे से छुड़ाते हुए पलटें में थोड़ा सा ध्यान रखना है कि हमारा नास्ता टूटे नहीं कुझी नास्ता इतना सौफ ट बनता है कि तो पलटते समय थोड़ा सवधानी हर ऱखना पड़ता है और इस तरह से हमारे यह जो नास्ता है healthy और tasty इसे दोनों तरब से golden होने तक और अंदर तक सिख जाए medium आज पर हम लोग इसे धक धक करके पका लेंगे तो देखे मैंने यहाँ पर इस नास्ते को बना लिया इसी तरह से आप जितना भी बैटर है उसको एक एक करके अपने नास्ते को तयार कर लेंगे और यह हमारा healthy और tasty बिलकुल कम तेल में नास्ता बन करके तयार हो गया है मैंने यहाँ पर देखे सारे अपने बैटर से अपने नास्ते को बना लिया है इस नास्ते को आप चटनी या नारियल की चटनी सोहस या धनिया पत्ता की चटनी जिसके साथ भी आप खाना प्रेफर करें आप इसे खा सकते हैं आप इसे सुबा के नास्ते में या साम के हलकी पुल की भूख में भी बना सकते हैं नास्ता इतना टेस्टी है, हमारे बच्चे जो ओट्स वगरा या सबजियां खाना नहीं चाहते हैं, वो भी इस नास्ते को बहुत अच्छे से खाएंगे, एक बार मैं इसे तोड़ करके दिखाती हूं, देखिए हमारा नास्ता कितना ही सौफ्ट, फलपी और देखने में कित इतना इंट्रेस्टिंग बना है, तो आप अपने डाइट में इस नास्ते को सामिल कीजिए, और मुझे कमेंट में बताइए कि आपको ये नास्ता कैसा लगा, थैंक्यों,